Assalamualaikum Dosto, आज की वीडियो में हम Saudi अरब की तीन बड़ी और अहम खबरें जो हैं वो आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो अगर आप Saudi अरब में रहते हैं और Saudi अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों पहली जो खबर है वो बहुत ही अच्छी खबर है कि मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबी शरीफ के जनरल प्रेसिडेंट शेख अब्दुल रहमान अल सुदैस ने दुनिया भर के तमाम मुसलमानों को यकीन दिलाया है कि कुछ ही दिनों में हम मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबी शरीफ को खोलने वाले हैं। हम इस पर काम जो है वो कर रहे हैं और बहुत ही जल्द इन दोनों मुक़द्दस जगहों को जो है हम खोल देंगे। अब आपको देख लें कि अभी इस हवाले से कोई भी डेट और तारीख़ नहीं बताई गई है कि ये कब तक खुलेगा, लेकिन इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द मस्जिद अल हरम और मस्जिद नबी शरीफ को जो है वो खोल दिया जाएगा। जैसे ही कोरोना वायरस पर कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सक जा सकेगा Saudi अरब के अंदर, वैसे ही इन दोनों मुक़द्दस जगहों को जो है वो ओपन कर दिया जाएगा, जिससे कि जो लोग उम्रा करना चाहते हैं वो मस्जिद अल हरम में जा सकेंगे और जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करना चाहते हैं वो मस्जिद नबी शरीफ में जा सकेंगे। तो इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द इस हवाले से जो है वो खुशखबरी आने वाली है कि इन दोनों मुक़द्दस जगहों को जो है वो खोला जा रहा है। दोस्तों अगली खबर यह है कि रियाद म्युनिसिपालिटी ने कोरोना के हवाले से मुकर्रर हिफाजती इंतजामात की खिलाफ वर्जी पे 170 इदारों को सील कर दिया। सऊदी हुकूमत ने मौजूदा हालात में कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती इंतजामात करते हुए तिजारती इदारों को कारोबार करने की इजाज़त दी है ताकि न सरमायाकारों को नुकसान हो और न ही लोग कोरोना की बीमारी से मुतासिर हों। अखबार 24 के मुताबिक रियाद म्युनिसिपालिटी की जानिब से जारी बयान के हवाले से कहा गया है कि कोरोना को फैलने से रोकने के लिए मुकर्रर इंतजामात की खिलाफ वर्जी पे तिजारती इदारों पे भारी जुर्माने लगाए गए हैं। रियाद म्युनिसिपालिटी ने ध्यान दिलाया है कि तिजारती इदारों को खोलने से पहले मालिकान को ताकीद की गई थी कि उन्हें कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुकर्रर इंतजामात करने होंगे और वायरस को फैलने से रोकने के लिए मुकर्रर हिफाजती इंतजामात की हर सूरत में अमल करना होगा। अगली खबर यह है कि सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल आबद अल अली ने कहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और दूसरी एजेंसियों के सपोर्ट से घनी आबादी वाले इलाकों में कोरोना टेस्ट के मंसूबे पर काम किया जा रहा है। याद रहे कि सोशल मीडिया पर इस किस्म की बातें वायरल हो रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि एक मई से घर घर जाके कोरोना टेस्ट किया जाएगा। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के तर्जुमान ने कोरोना टेस्ट सेंटर के हवाले से कहा कि कोरोना की बीमारी से निपटने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और दूसरी एजेंसियों के सपोर्ट से कई तरह के अमल शुरू किए गए हैं, जिसमें से एक ये कि ऐसी जगहों पर जाया जाए जहां पर कोरोना के मरीज़ ज़्यादा रिकॉर्ड किए जाते हैं। अल अबद अल अली ने तवज्जो दिलाई कि घनी आबादी वाले जगहों पे कोरोना टेस्ट बाकायदा निज़ाम के मुताबिक होगा। सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से बाकायदा तरीके से राब्ता किया जाएगा। हर एक को टेस्ट के लिए वक्त और जगह के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी। अल अबद अल अली ने तवज्जो दिलाई कि ये जो खबर सोशल मीडिया पर चल रही है कि कोरोना टेस्ट के लिए टीमें घर घर जाएंगी, ये सरासर अफवाह है, हकीकत से इसका कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। तो इस तरह की जो खबरें सोशल मीडिया पर चल रही हैं कि टीमें जो हैं वो घर घर जाकर कोरोना का टेस्ट करेंगी, तो यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के तर्जुमान हैं उन्होंने कह दिया है कि ये सिर्फ अफवाह है, हकीकत से इसका कोई भी वास्ता नहीं है।